हेलो फ्रेंट्स वेलकम बेक आज यू शेयर लेके आए केनेरा बेंक का पांच साल में देख लीजिए और यह लेवल थी बहुत ही शांदार इस लेवल पर बूम किया है इस लेवल से स्टार्ट हुआ है कंपनी ने और 105 तक अभी अच्छा परप्रप्रमेंस किया है हम काफी टाइम से इसको स्टेडी कर रहे थे 109 में मैंने कुछ शेयर करने का टाइम है थोड़ा और यहां पर 100 तक देखने को मिलेगा तो अच्छे खासी क्वांटिटी में निवेश कर सकते अच्छी क्वांटिटी का मतलब यह ही है टोटल के पिलरल का वन वाइट एन यह से कम उस आरोई सत्रा परसेंट जबर जस्त आरोई सत्रा परसेंट बहुत ज़्यादा होती है एक सो पांच की कंपणी है और सत्रा रुपए अर्निंग पर शेयर जनरेट करके दे रहे हैं डिवीडेन येल्ड भी दो पाइंटिंग का होगा डिवेडेन येल्ड कम है पर बहुत है अभी 105 पर चल रहा है हो जकता है 24 दिन में 100 तक भी देखने को मिले तो बहुत अच्छी अपॉर्चिनिटी यहां पर है बेंकिंग सेक्टर में अगर आपका जो है टार्गेट ही सही इंवेस्ट करने का बेंकिंग के लिए लियाज से अच्छी कंपनी एक पांट तेरा का होगा लगबग इतनी था बहुत अच्छा अपॉर्चनिटी थी उसमें भी उस टाइम पर वीडियो मनाए था हम ने और बात करें पी पी की बात कर ले तो पी रेश्यो बहुत अच्छा है च्छे का पी है यानि इसका मतलब यह होता है कि 105 सुपर का शेयर जो है छे साल में लगबग डबल हो जाएगा प्रोफिट के लिए आज से ना कि मार्केट मार्केट जो शेयर प्राइस उसके साब से नहीं बलकि अगर इसी पी रेश्यो से थाम किया पी रेश्य इंडस्ट्री का पीच अउदा है बेंक का पीच है तो इसलिए आज से भी बहुत अच्छी कंपनी है फाइनेंशाल्स की बात कर लेते हैं फाइनेंशाल्स में सबसे पहले रेवेन्यु देखें 32,000 क्रोर से 36,000 क्रोर तक अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है यह ऐली में 2700 परोड से लेके 14,000 लगबग साथ एक से तक तो प्रोफिट में ग्रोथ हो गई है प्रोफिट में इस तरह की ग्रोथ रही तो कम्पनी का शेयर पाइस एक सो पांच से 200 या 300 पर जाने में टाइम नहीं लगेगा ऐसी परफॉर्फॉर्मेंस रही तो क्योंकि पास परफॉर्मेंस का मतलब यह नहीं कि आगे भी इसी परफॉर्मेंस रहेगी बाकी सब फंडामेंटल सपोर्ट करें उस लिहाँ से लग रहा है कि यह ग्रोथ रहेगी तो एक सो पेंस का शेयर 200 रुपए जरूर एक डियर साल में देखने को मिल जाएगा मैं डीटेल्स में लेते हैं नेट्वर्थ दिखा देताओ से लिए हैं में ख्रोएध मेंट्र प्रॉपिट मार्जन की तो नेट्रोफिट मार्जन देख लिए आप principles पुछ इस ते तियस्की देразу हैं कर के रखा है quarterly में यह बात करेंगे तो नेट्प्रोफित margin में कम है पिचार आठ बारा तेरा अभी चल रहा है तो नेट पर फिट मार्जिन भी अच्छा है अर्णिंग पर शेयर भी अच्छी ग्रोफ दिखाय दे रही है डिवीडियन की बात करता में दबल हो रहा है यही चीज़ देखने को मिल रही है बुक वेल्यू की बात करेंगे तो 330 के बाद 2020 के बाद कम होई थी 339 उसके बाद 349 नेवासी और 400 टाउन एक बार लोस होने के बाद जो 2020 के बाद कम होई थी उसके बाद continue कर रही है यहां कुछ लोग कंफ्यूज हैं कि बुक वेल्यू 458 यहां पर बता रहा है 2420 की और जब यहां पर हम financials में आते हैं फंडामेंटल में तो यहां पर बुक वेल्यू 98 की दिखा रहा है तो यह क्या चीज है यह चीज दिखाने के लिए मैं आपको पुराणी न्यूज दिखा जैता हूं अभी जैस्ट वाली न्यूज देख लिजिए कंपणी ने दो दस का जो है इस प्रिटिंग दी है यह जिसके पास दो शियर थे कंपणी के उसको अभी दस शियर मिल गए है यह एक पर लगबग 5 शियर मिल गए है तो उसके साब से देख लिजिए कि जो साड़े 4500 का यहां पर बुक वेल्यू थी वो डिवाइड होके 98 के हो गई है पांच के हिसाब से तो इस तरीके से होता है तो पुक वेल्यू 98 अभी करन्ट के हिसाब से दिवाइड करके देखेंगे तो उसलिए आज से बहुत अच्छा है तो क्या समराइश कर लेते हैं क्या कुछ है कंपनी के शेयर में भी के लिए 105 पर चल रहा है करन्ट ल नीचे जाने की बहुत कम उम्मीद है अपर में मेरे को लग रहा है कि काफी जल्दी हमें 200 का टार्गेट देखने को मिल सकता है जल्दी का मतलब एक साल के अंदर या एक दिए साल के अंदर देखने को मिल सकता है या थोड़ी बेट परफॉर्मेंस भी किये इसने तो तीन स